गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कैसे हैं बेटा आप सभी? सभी बच्चे अच्छी तरह से हैं और अपना काम भी कर रहे हैं ना? और पढ़ाई भी करनी है आपको साथ साथ बेटा, आज की क्लास में मैं आपको Flower Arrangement की कुछ टेक्निक यहाँ पर बताऊँगी, कुछ Flower Arrangement यहाँ पर सिखाऊँगी आपको। और बहुत ही सिंपल और जो घर में हमारे सीज़न फ्लावर्स हैं अभी, उनका ही यूज़ करके हमने अपना Flower Arrangement या फ्लावर डेकोरेशन करना है। तो देखिए, सबसे पहले क्या लिया है मैंने, ये इस तरह की बेटा कुछ लीव्स लिए हैं, ऐसे एक मॉस लिया है। मॉस समझते हैं आप सभी, स्पंज ही होता है एक तरीके का, जो आपको फ्लोरिस्ट के पास मिल जाएगा। और अगर घर में आपके पास सिंपल स्पंज है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से ये बास्केट ली है फ्लावर की, आप चाहें तो सिंपल बास्केट भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है बेटा, अब हम इसमें कैसे अरेंज करना है हमने वो यहाँ पर देखेंगे। तो ये बास्केट है हमारी और इसमें हम अपनी अरेंजमेंट करेंगे। पहले मॉस रखेंगे और उसके बाद फिर इसमें हम साइड में लीव्स लगाएँगे। ये ऐसे हमने फिट कर लिया यहाँ पर। और अब जो ये लीव्स हैं, लंबी वाली लीव्स ली हैं बेटा मैंने, आप किसी भी तरह की आपके पास हो लंबी लीव्स ले सकते हैं। और इस तरह यहाँ पर पूरा इस साइड से हम ऐसे इसे कवर करेंगे लीव्स के साथ। ये आप कर लीजिए बेटा सारा, हम पूरा कॉर्नर से अपनी बास्केट को अच्छी तरह से लीव से कवर कर लेंगे। और इसके लिए मैंने टू थ्री रोज़ के फ्लावर्स लिए हैं, तो आप रोज़ के फ्लावर भी ले सकते हैं। और अगर आपके घर में कोई और भी रेड कलर के दूसरे फ्लावर्स हों तो वो भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। ये इस तरह से हम सारा यहाँ लगा लेते हैं बेटा। तो बेटा हमने जो यहाँ पर लीव्स अपनी लगा ली है, अब हम इस तरह से सारी लीव्स को धीरे-धीरे आराम से यहाँ पर ऐसे अरेंज करेंगे और इस तरह का थोड़ा सा शेप देंगे, जैसे ये इस तरह से हमारा जो ये इसका है ऐसे हम तैयार कर लेंगे लीव्स के साथ। और यहाँ वाला जो पार्ट है यहाँ पर हम अपने रोज़ के फ्लावर्स लगाएँगे। तो इस तरह से आप इसे कर लीजिए और यहाँ पर हम इसे ऐसे टाई कर देंगे। तो बेटा अब जब हमने ये अपना ऐसे बांध लिया है, ये देखिए किस तरह से मैंने इसे टाई किया है, ये आप देख लेंगे यहाँ पर, ये इस तरह से हमने कर लिया है। तो ये यहाँ ऐसे होगी शेप हमारी तैयार। अब इसे साइड में जो ये वाला हमारा पार्ट है इसको हम करते हैं तैयार। उसके लिए थोड़ी छोटी साइज़ की और लीव्स लिए हैं मैंने, उनको यहाँ ऐसे लगाऊंगी। ये देखिए, ये ऐसे लगा लिए। अब क्या करना है, अब हम इन सभी लीव्स को इस तरह से फोल्ड करेंगे। जैसे ये देखिए, ये ऐसे सारी जितनी भी लीव्स हैं उनको सबको हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे ताकि जो ये वाला स्पेस है यहाँ हमारे फ्लावर के लिए स्पेस बन जाएगा, ठीक है। तो इन सभी लीव्स को फोल्ड करते हैं। बेटा ये देखिए, लीव्स जो हमने यहाँ साइड पे लगाई थी उन सब की इस तरह से फोल्डिंग कर ली है। कैसे करनी है फोल्डिंग, ये देखिए, जैसे ये लगी हुई है हमारी लंबी लीव्स, इसको हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे और थोड़ा सा टेप लगा के यहाँ पर इस तरह से हम लगा लेंगे, ठीक है। तो ये सारी लीव्स यहाँ पर ऐसे फोल्ड कर दिए। अब क्या करना है, अब हम इसमें लगाएंगे अपने फ्लावर्स। जो ये वाला पार्ट है हमारे इसका बचा हुआ है अभी बीच में, अब यहाँ सेंटर में हम अपने फ्लावर लगाएंगे इस तरीके से। ये देखिए, तो आप रेड कलर के दूसरे फ्लावर्स भी लगा सकते हैं अगर आपके पास रोज़ नहीं है तो। वैसे ये सिंपल जो सीज़न वाले रोज़ होते हैं वही मैंने लगाए हैं, तो आप ये लगा सकते हैं। और इस तरह से बेटा आप अपना ये सारा Flower Arrangement है जो कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से, और भी आप यहाँ पर ज़्यादा फ्लावर्स लगा सकते हैं। तो बेटा देखिए, ये सारा हमारा जब कंप्लीट हो गया है पूरा, तो इस तरह से दिखाई दे रहा है। तो आप भी इसी तरह से बेटा सुंदर सा अपना Flower Arrangement कर लेंगे। और इसमें क्या थीम हमारा बन रहा है बेटा, देखिए दो तरह की हमने लीव्स ली हैं, दो तरह, दो तीन तरह के हमने फ्लावर्स लिए हैं यहाँ पे, मतलब कई तरह के और अलग-अलग शेप्स और साइज के फ्लावर भी हैं और अलग-अलग कलर भी हैं। और ये हमारा थीम बन गया यूनिटी इन डाइवर्सिटी। तो वो छोटा सा टैग आप यहाँ पर लगा देंगे अगर स्टिक के साथ लगाना चाहें तो, और इस तरह से आपका ये थीम के साथ Flower Arrangement तैयार हो जाएगा। तो आप भी ऐसा सुंदर सा बनाएंगे बेटा और मुझे भेजेंगे। आप एक और थोड़ा सा छोटा सा देख लीजिए बेटा, और भी इजी तरीके से और सिंपल वे में हम कैसे फ्लावर अरेंज कर सकते हैं। जैसे ये इस तरह से पेपर बैग होते हैं ना बेटा, और कलर्ड वाले भी होते हैं, तो आप कलर वाला ले लीजिए या इस तरह से ले लीजिए, कोई भी पेपर बैग ले लीजिए और उसका साइज़ थोड़ा मीडियम साइज़ हो, छोटा हो, ज़्यादा बड़ा ना हो, जैसे इस तरह से। और फिर उस पेपर बैग को ये देखिए मैंने ऐसे कवर कर दिया है, जो उसका फ्रंट साइड है उसे कवर कर दिया है और बीच में थोड़ा सा यहाँ पर स्पेस बना लिया है। और कुछ कुछ पेपर बैग्स ऐसे भी होते हैं जो बीच में यहाँ पर पहले से ही ट्रांसपेरेंट उसमें कोई शीट लगी होती है या स्पेस होता है, तो वो और भी अच्छे रहेंगे, उसे भी हम यूज़ कर सकते हैं। और फिर क्या करना है, ये देखिए अब हम इसमें अपना जो फ्लावर है उनको कैसे सेट करेंगे। सबसे पहले आप जो इसका ये वाला बैग का ऊपर वाला पार्ट है, इसे आप ऐसे करके पेस्ट कर लेंगे पूरा अच्छी तरह से। पहले आप कवर कर लेंगे और अगर कलर्ड बैग ले रहे हैं तो अच्छा है, उसमें आपको कवर करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर ब्राउन कलर का है तो आप ब्राउन रखना चाहें तो ब्राउन भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ ब्राउन बैग को थोड़ा सा कवर कर दिया है और उसके बाद यहाँ पर इनको ऐसे पेस्ट कर लेंगे। ये देखिए बेटा, आफ्टर पेस्टिंग ये इस तरह से हमारा यहाँ वाला स्पेस आ गया हमारे पास और इसमें अब हम अपने फ्लावर डिस्प्ले करेंगे। ये देखिए, आप चाहें तो छोटे छोटे फ्लावर्स भी ले सकते हैं, लेकिन उनकी स्टिक जो है वो थोड़ी आप बड़ी ही लेंगे ताकि हम यहाँ पर ऐसे अरेंज कर सकें इन्हें। रोज़ के छोटे फ्लावर ले लीजिए, कोई डिफरेंट और भी फ्लावर सीज़न फ्लावर्स हैं वो ले लीजिए आप। कैसे भी फ्लावर्स आप ले सकते हैं जो आपके पास घर में अवेलेबल हैं। और इस तरह की बास्केट बनाकर बेटा आप जैसे मान लो सडन आपके घर में कोई गेस्ट वगैरह आ रहे हैं और आपने थोड़ा सा अपना घर या डाइनिंग टेबल या ड्राइंग रूम थोड़ा बहुत हल्का सा उसमें अच्छा फ्रेश लुक देना है तो आप इस तरह से अपना फ्लावर बास्केट तैयार कर सकते हैं सिंपल से पेपर बैग के साथ। और इसमें मैं थोड़ी सी लीव्स भी लगा रही हूँ। मटेरियल तो बेटा आपके पास जैसे हैं वैसे आप यूज़ करिए। ये आपको केवल फ्लावर को प्रेजेंट करने का प्रेजेंटेशन आपको तरीका यहाँ पर प्रेजेंटेशन का बता रही हूँ कि आप किस तरह से अपना Flower Arrangement कर सकते हैं और किसी भी ओकेजन पे आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं इस तरह अपना फ्लावर बास्केट बनाकर। तो ये देखिए बेटा, थोड़ी सी लीव्स और फ्लावर के साथ हमारा इस तरह से ये सुंदर सा पेपर बैग से फ्लावर बास्केट बन जाएगा। तो ये भी एक तरीका है बेटा Flower Arrangement का। तो इस तरह से आप भी कर लीजिए बेटा किसी भी तरह की चीज़ को यूज़ करके और आप सुंदर सा अपना Flower Arrangement तैयार कर लीजिए। और उसके बाद क्या करना है आपने, जैसा भी आप Flower Arrangement बना रहे हैं बेटा उसकी पिक आप मुझे ज़रूर भेजेंगे। तो चलिए फिर अगली क्लास में मिलते हैं। Okay, bye.